आपके एक बयान का खूब जिक्र हो रहा है कि आपने कहा था बिहार चुनाव में, आपने कहा कि मेरा लक्ष्य था कि nitish kumar हारें और हमने उनकी सीटें कम करवा दी, सब कुछ। आप बार बार कहते थे कि नरेंद्र मोदी राम हैं और मैं उनका हनुमान हूँ। अभी पिछले दिनों कुछ टीवी इंटरव्यूज़ में भी आपसे पूछा गया था। इस पूरे प्रकरण के दौरान नरेंद्र मोदी सर, खुद नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री, उनकी सरकार या भारतीय जनता पार्टी का जो शीर्ष नेतृत्व है, उनकी तरफ से आपको कोई पॉलिटिकल मैसेज कम्युनिकेट किया गया इस पार्टी में बगावत के बाद?
नहीं, अभी तक ऐसा कुछ नहीं। मेरे व्यक्तिगत संबंध ज़रूर हैं, सत्ता पक्ष हो विपक्ष हो सबसे, तो पर्सनल स्पेस में ज़रूर मेरी कई ऐसे भाजपा के बड़े नेता हैं जिनसे मेरी बातचीत हुई है, बट अगर औपचारिक तौर पर कहें कि कोई संदेश हो या कोई ऐसी जानकारी हो जो मुझसे ली गई हो या मुझे दी गई हो, ऐसा नहीं हुआ।
नहीं हुआ। दूसरी चीज़ मैं ये जानना चाहता हूँ कि बिहार विधानसभा चुनाव के नतीजे आने के बाद आप NDA का हिस्सा हैं या नहीं, इसको लेकर एक बड़ा कोहरा सा रहा। एक NDA की मीटिंग हुई थी जिसमें आपको न्योता भेजा गया, फिर खबरें आई कि nitish kumar ने इस पर बड़ा एतराज़ किया, फिर आपकी तरफ से आ गया कि नहीं नहीं मैं स्वास्थ्य कारणों की वजह से या निजी कारणों की वजह से नहीं आ पाऊँगा।
जी
तो चीज़ें तो गड़बड़ दिख ही रही थी बिहार विधानसभा का नतीजा आने के बाद। ऐसा लग रहा था कि BJP को JD(U की ज़्यादा ज़रूरत है, सांसदों की दृष्टि से भी, बिहार में सरकार की दृष्टि से भी।
भाई, ये अब भारतीय जनता पार्टी को डिसाइड करना है।
उस NDA की मीटिंग में क्या हुआ था जिसमें आपको न्योता मिला, आप नहीं गए?
उसमें सही में उस दिन मेरी तबीयत ठीक नहीं थी, ईमानदारी की बात है, क्योंकि मैंने भी बाद में खबरें सुनी। उस दिन अगर आप देखेंगे तो उस दिन दो बैठकें हुई थी, एक ऑल पार्टी मीटिंग हुई थी और उसके तुरंत बाद एक NDA की मीटिंग हुई थी। I think all party meeting सुबह दस ग्यारह बजे के आसपास हुई थी, जिसमें मैं उसमें भी नहीं जा पाया था। अगर भाई इससे मुझे NDA में आने से अगर मुझे मना किया जाता है, जैसा कहा जाता है कि दबाव था या जो भी था, मुझे नहीं पता कि क्या था नहीं था, बट मुझे इतना पता था कि मेरी तबीयत उस दिन ठीक नहीं थी और उस दिन मैं दोनों, मुझे नौता आया था, मेरे पास लेटर है मेरे पास आज की भी, हाँ, Pralhad Joshi parliamentary affair minister, उनकी तरफ से आ, मुझे वो पत्र आया था आ, कि आप मीटिंग में आप NDA के सहयोगी की तरह।
आपको न्योता आया था NDA की मीटिंग का? प्रहलाद जोशी जी का। और फिर कहा जाता है कि पत्र के बाद कोई कॉल आया जिसके बाद
मुझे नहीं जानकारी भाई ऐसे किसी भी कॉल की, मुझे नहीं जानकारी।
अच्छा।
अगले दिन ज़रूर मेरी उस दिन तबीयत ख़राब थी, नहीं तो कम से कम मैं ऑल पार्टी मीटिंग में तो जाता ना।
अच्छा, एक दूसरी थ्योरी ये दी जा रही है कि चूंकि आपने nitish kumar पे व्यक्तिगत हमले किए, इसलिए nitish kumar के खेमे की तरफ से ये बहुत स्पष्ट कहा गया कि भाई चिराग के माइनस हमें LJP कबूल है, और इसलिए जिन सारे सांसदों का नाम नाम गिना रहे हैं उन्होंने अपनी अपनी पॉलिटिकल रेलेवेंस को बनाए रखने के लिए ये चीज़ की।
सियासत में, समर में ये बड़ा ज़रूरी है कि विपक्षी खेमा क्या सोच रहा है, इसकी जानकारी रखी जाए। क्या आपको लगता है कि ये जो पांच बागी सांसद, इनमें से कोई अब मंत्रिपरिषद का हिस्सा बनेगा, nitish kumar को दिक्कत नहीं होगी बिहार सरकार में या यहाँ केंद्र में?
पहली बात तो भाई, मैंने कभी भी मौजूदा मुख्यमंत्री nitish kumar जी पर कोई व्यक्तिगत हमला मैंने कभी नहीं किया। मैं उनका नीति का मैं उनकी नीतियों का मैं विरोधी रहा हूँ। मैं मानता हूँ सात निश्चय से बिहार का विकास नहीं हो सकता। मैं मानता हूँ सात निश्चय भ्रष्टाचार की एक बड़ी योजना है। मैंने इन तमाम विषयों को विधानसभा के चुनाव में, भाई अब जो दोषी होगा तो मैं नहीं बोलूँगा क्या?
जेल में डालेंगे, जांच करेंगे। हम्म।
अगर आपकी नाक के नीचे अगर घोटाले पे घोटाले हो रहे हो, मैं तो मानता हूँ कि बिहार के इतिहास का सबसे बड़ा घोटाला है सात निश्चय। और ये मैं नहीं, बिहार की जनता कहती है। आप भी उस वक्त दौरे पर थे बिहार, आप भी खूब घूमे हैं, आप हर जिले में गए हैं। आ, क्या लोग आपको ये नहीं कहते थे कि किस तरीके से नल जल में घोटाला हुआ या किस तरीके से नली गली में?
लेकिन बिहार की जनता ने तो आपको सिर्फ एक विधायक दिया था और मटिहानी से, और वो भी विधायक चला गया।
भाई यही दिक्कत यही है कि इलेक्टोरल पॉलिटिक्स में सिर्फ संख्या के रूप से चीज़ों को आंका जाता है, बट आप क्योंकि ज़्यादा जानकार हैं, मैं मानता हूं कि आप इसको इस रूप में नहीं देखेंगे।
हम्म। आप वोटिंग परसेंटेज से देखेंगे।
आप इसको आ, मुझे लगता है आप भी ताकत को उसी हिसाब से आप आंकेंगे।
जी।
अच्छा, कम से कम इतना तो आप मानेंगे कि बिहार की जनता ने मौजूदा मुख्यमंत्री nitish kumar जी को मुख्यमंत्री बनाने के लिए तो अपना वर्डिक्ट नहीं दिया था।
JD(U) जी।
अगर ये बात अगर इतनी स्पष्ट है कि Chirag Paswan को जनता का अगर समर्थन नहीं मिला, तो उससे ज़्यादा राइटिंग ऑन द वॉल तो ये है कि भैया nitish kumar जी को तो मुख्यमंत्री बनाने के लिए नहीं, तो उनको तीसरे नंबर की पार्टी क्यों बना दिया गया? अगर उनको मुख्यमंत्री के तौर पर लोग इतना ही देखना चाहते थे तो तीसरे नंबर की पार्टी वो क्यों बने? कितनी जगह ऐसी हैं जहां पर उनके और मेरे प्रत्याशियों के बीच में महज सिर्फ कुछ सैकड़ों का वोटों का बस फर्क रहा।
हम्म।
तो जनता का जिस तरीके से समर्थन मुझे उस वक्त भी मिला, और खैर coming back to your basic question कि nitish kumar जी पर जिस तरीके से उस वक्त मैंने उनकी नीतियों का मैंने विरोध किया, और मैं आज भी मैं उनकी नीतियों का मैं विरोध करता हूँ, क्योंकि मैं नहीं मानता।
कोई पॉलिटिकल कम्युनिकेशन नहीं आप लोगों के बीच? आपके पिताजी का जब निधन हुआ तब तो दिखे थे, सार्वजनिक रूप से तस्वीर आई थी, आप उनके पांव छू रहे हैं, सब चीज़ें।
जी, उस उसके बाद से उसके बाद से कोई कम्युनिकेशन नहीं, कोई बातचीत नहीं, और वो स्वाभाविक भी है क्योंकि उनके खिलाफ मैं चुनाव लड़ रहा था और वो मुझसे कम्युनिकेशन इस तरीके का नहीं रखेंगे।
उसके बाद से कोई बात, मुलाकात, कोई कॉल नहीं?